हेलो एवरीवन, मैं किरण, मेरे चैनल Kiran cooks में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, किचन एक ऐसी जगह है जहाँ पूरे दिन का काफ़ी समय हम लोग किचन में ही बिताते हैं और किचन का काम कैसे इजी हो, उसको इजी बनाने के लिए तरह तरह का अप्लायंसेस खरीदते रहते हैं। इसी में एक अप्लायंसेस जो बहुत ही कम समय में मेरा फेवरेट बन गया वो है एयर फ्रायर। एयर फ्रायर को अपने किचन के रूटीन में कैसे शामिल करें, उसका देख रेख मतलब साफ़ सफाई कैसे करें और उसमें आप क्या-क्या बना सकते हैं, तो आपके साथ हम चार से पाँच रेसिपी जो है सो शेयर करेंगे। पहला रेसिपी जो है सो वेज फ्राइड राइस है। तो फ्राइड राइस जब भी हम लोग बनाते हैं तो क्या करते हैं, सब्जी ले लेते हैं, सब्जी को फ्राई करके फिर बनाते हैं फ्राइड राइस। तो यहाँ बिल्कुल भी हम लोग फ्राइड नहीं करेंगे, सारा सब्जी ले लेंगे। उस-, इसमें डालें हाफ चम्मच हल्दी, हाफ चम्मच नमक और एक चम्मच यहाँ पर डाल दिए तेल। तो यहाँ पर रिफाइंड तेल का यूज किए हैं। इन सबको डाल के अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए और डाल दीजिए यहाँ पर प्री हीटेड एयर फ्रायर में। तो एयर फ्रायर को हम पहले से प्री हीट करके रखे थे चार मिनट के लिए 200 डिग्री पे। तो चलिए यहाँ डाल दिए। यहाँ टेम्परेचर जो है सो 200 पे है और टाइम 20 मिनट। लेकिन 20 मिनट टाइम तो दिए हैं, लेकिन बीच बीच में हम इसे चेक ज़रूर करेंगे, ऐसा ना है कि सब्जी जो है सो जल जाए। तो 8 मिनट बाद ही हम यहाँ पर चेक किए, क्योंकि सब्जी से एक बहुत ही अच्छा सा खुशबू आ रहा था, तो हम सोचे चेक करके देख लेते हैं। तो यहाँ पर अच्छी तरह से थोड़ा सा मिक्स करने के बाद फिर डाल दिए। 15 मिनट में मेरा सब्जी जो है सो डन हो गया, अच्छी तरह से पक गया। तो यहाँ पर जो है सो हम निकाल के रख लिए सब्जी। इसके बाद ले लिए कढ़ाई, कढ़ाई में डाल दिए जीरा, एक चम्मच तेल डाले थे, जीरा डाल दिए, यहाँ पर प्याज डाले और टमाटर, इन सबको भून लेंगे कुछ देर। जब टमाटर गलेगा उसके बाद ही डालेंगे हम यहाँ पर चावल। चावल में मॉइस्चर नहीं रहना चाहिए, तब तक यहाँ पर भून लेंगे। चावल ड्राई हो जाए उसमें डाल दीजिए पानी। तो चावल जितना रहेगा उसका डबल डालेंगे पानी। अब इसे पकाएंगे 80%। 80% चावल पकने के बाद डाल देंगे ये सब्जी और उसके बाद इसे अच्छी तरह से पका लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, फ्राइड राइस बनके तैयार हो गया, बहुत ही कम मेहनत में और बहुत ही हेल्दी। अब यहाँ पर हम प्याज फ्राई करने वाले हैं। जब भी वेज या नॉन वेज बिरयानी बनाएंगे या तंदूरी आइटम जब भी बनाते हैं तो प्याज फ्राई करके डालते हैं। तो अब जो है सबको तेल में फ्राई नहीं करना है, यहाँ फ्राई करना है एयर फ्रायर में। तो एयर फ्रायर प्री हीट होना चाहिए। पतला पतला स्लाइस में काट लीजिए, उसमें थोड़ा सा तेल डाल दीजिए, यानी कि एक चम्मच। प्री हीटेड एयर फ्रायर में डाल देंगे। अब टाइम और टेम्परेचर की बारी है। तो टाइम जो रहेगा इसमें 12 से 15 मिनट और टेम्परेचर 200 पे। आपको बीच में 2 से 3 मिनट के बीच आपको इसको चलाना है और उसे थोड़ा-थोड़ा चला करके फिर उसमें आप डाल दीजिए। 12 मिनट में 90% पक जाएगा। 15 मिनट में एकदम डार्क ब्राउन आपका जो है सो प्याज बन के तैयार हो जाएगा। उसके बाद आप इसे यूज कीजिए। थर्ड रेसिपी है मटन तंदूरी। तो फ्रेंड्स, चिकन तंदूरी, मटन तंदूरी किसे पसंद नहीं है। तो यहाँ पर हम प्याज फ्राई किए ही थे, तो हम सोचे चलो बना लेते हैं मटन तंदूरी। तो सबसे पहले तो इसे मैरिनेट करके आप रख दीजिए। मैरिनेट में डालें नमक, हल्दी, तंदूरी मसाला, एक चम्मच कॉर्नफ्लावर, दही सबको डाल करके अच्छी तरह से मिक्स कर दीजिए। और मिक्स करने के बाद इसे दो से तीन घंटा के लिए रख दीजिए आप फ्रिज में। अच्छी तरह से मैरिनेशन के बाद मटन को फ्राई करना है तो फ्राई हम करेंगे एयर फ्रायर में। एयर फ्रायर जो है सो प्रीहीटेड होना चाहिए। उसके बाद अब इसमें डाल देंगे हम लोग मटन। मटन डालने के बाद इसमें टेम्परेचर सेट करेंगे 200, टाइमिंग देंगे 25 मिनट। लेकिन 25 मिनट के बीच में आपको एक से दो बार खोलना है, उसमें हल्का सा तेल जो है सो ब्रश कर देना है। उसके बाद सारे मटन को आपको पलट देना है और उसके बाद डाल देना है एयर फ्रायर में। 25 मिनट में आपका बहुत ही टेस्टी साथ में बहुत ही हेल्दी मटन तंदूरी बनके तैयार हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट रेसिपी है बैगन भाजा, आलू भाजा या बैगन फ्राई बोलिए, आलू फ्राई बोलिए। तो पतला पतला स्लाइस में काट लीजिएगा। काटने के बाद आपको दो से तीन चम्मच लेना है बेसन। आप देख लीजिएगा क्वांटिटी कितना है बैगन का। साथ में डाल देंगे हल्दी, हाफ चम्मच डालें हल्दी, नमक डालें हाफ चम्मच, स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे इसमें। थोड़ा सा डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर। इन सबको डाल करके अच्छी तरह से मिक्स कर देना है आपको। बेसन डायरेक्ट बैगन में मत डालिएगा फ्रेंड्स, इससे मसाला बिल्कुल भी उसमें मिक्स नहीं होगा। तो अच्छी तरह से आप वहाँ बाहर मिक्स कर लीजिएगा, उसके बाद डालिएगा बैगन में। इन सबको डाल दिए। अब इसमें डाल देना है एक चम्मच आपको तेल। तो यहाँ पर हम रिफाइंड तेल का यूज किए हैं, आप सरसों तेल भी डाल सकते हैं इसमें। उसके बाद अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके अब इसे मिक्स करेंगे। तो यहाँ हम चम्मच से पानी का यूज करने की ज़्यादा पतला ना हो जाए। तो यहाँ चार से पाँच चम्मच में बहुत ही आराम से ये मिक्स हो जाएगा। तो यहाँ मिक्स हो गया। बेसन जब आलू और बैगन में अच्छी तरह से कोटिंग हो जाए उसके बाद डाल दीजिए एक चम्मच इसमें सफ़ेद तिल और अच्छी तरह से मिक्स करके इसे फ्राई कर लीजिए। तो मेरा जो एयर फ्रायर है पहले से प्री हीटेड है और यहाँ बटर पेपर भी लगा हुआ था, उसी में डाल देते हैं ये बैगन। इसे डाल देते हैं प्री हीटेड एयर फ्रायर में। टेम्परेचर जो है सो 180 और 200 के बीच में रखेंगे। टाइम जो है सो 20 मिनट दिए हैं, लेकिन बीच बीच में इसे भी चलाना है, आपको बीच में इसे तेल भी ब्रश करना है। 10 मिनट के बाद इसे हम लोग खोल के चेक करेंगे। देखिए कलर कितना अच्छा आया है। तो हल्का सा इस पर तेल जो है सो ब्रश कर देंगे और इसे पलट देंगे। तो एक साइड जो अच्छी तरह से सीख चुका है, दूसरे साइड भी अच्छी तरह से सीख जाएगा। कलर इतना प्यारा आया है कि देख के तो लालच आ रहा है, लेकिन अभी ये कच्चा है। दूसरी तरफ तेल लगाने के बाद इसे डाल देंगे एयर फ्रायर में आठ से दस मिनट के लिए। तो फ्रेंड्स हम बार बार बोलते हैं pre heated, pre heated, pre heated होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि हम लोग जब कढ़ाई में भी बनाते हैं तो पहले उसे गर्म करते हैं और गर्म करने के बाद ही उसमें तेल डालते हैं। गर्म कढ़ाई में जब तेल डालते हैं तो कुछ भी उसमें बनाते हैं तो चिपकता नहीं है। यहाँ सेम प्रोसेस है। इसे अगर प्री हीटेड आप रखिएगा तो कलर भी बहुत ही अच्छा आएगा और चिपकेगा भी नहीं। तो यहाँ पर जो है सो बन के मेरा तैयार हो गया है ये बैगन भाजा। देखिए कितना सुंदर कलर आया है, बहुत ही टेस्टी और सफ़ेद तिल जो डाले बहुत ही अच्छा दिख रहा है। तोड़ के दिखा देते हैं आपको, बहुत ही अच्छा बना है फ्रेंड्स, तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा।
नेक्स्ट रेसिपी है आलू फूलगोभी की सब्जी। आलू फूलगोभी का सब्जी जब भी आप लोग बनाते होंगे तो फूलगोभी फ्राई करके ही डालते हैं, लेकिन अब जो है सो फ्राई करने का टेंशन बिल्कुल भी नहीं है। तेल में फ्राई नहीं करेंगे, एयर फ्राई ज़रूर करेंगे। तो यहाँ पर अच्छी तरह से धोने के बाद इसमें डाल दिए हल्दी, नमक और थोड़ा सा तेल। तेल हम डालते हैं सिर्फ शाइनिंग के लिए और क्रंचनेस के लिए। तो यहाँ पर डालने के बाद प्री हीटेड तो है ही, क्योंकि हम अभी जो है सो बैगन भाजा इसमें बनाए हैं। तो क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे यहाँ पर फूल गोभी। एयर फ्रायर में इसे फ्राई करना है पंद्रह मिनट के लिए। तो चलिए इसे डाल देते हैं एयर फ्रायर में। और एयर फ्रायर में डालने के बाद बीच में एक बार इसे भी पलट देना है। इससे क्या होता है, दोनों तरफ से अच्छी तरह से सिकेगा, बराबर सिकेगा आपका। तो टेम्परेचर है टू हंड्रेड और टाइम है पंद्रह मिनट। तो इसे सेट करके अब पकने देते हैं। दस मिनट के बाद इसे खोलिए और तेल जो है सो हल्का सा ब्रश करना है तो कीजिए, ये आपके ऊपर है, नहीं तो उसे हल्का सा पलट करके चला करके आप बंद कर दीजिए। तो फ्रेंड्स यहाँ तेल ब्रश करना ये आपके ऊपर है, इसमें तेल डालना है या नहीं डालना है, लेकिन आप इसे एक बार अगर है तो यूज़ ज़रूर कीजिए। बहुत ही अच्छा है, बहुत ही हेल्दी तो बनता ही है, बिना तेल का इतना अच्छा बनता है, इसका कोई जवाब नहीं है। तो इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। यहाँ जो है बात बात में दस मिनट हो चुका है, देखिए कलर लग ही नहीं रहा है कि ये फ्राई किया नहीं है। तो इसे एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा अगर घर में आप एयर फ्रायर रखे हैं तो। डेली की रूटीन में इसे आराम से आप यूज कर सकते हैं। फ्रेंड्स सबसे बड़ी बात है कि बहुत ही कम टाइम में आप बहुत ही रेसिपी बना सकते हैं। तो यहाँ आलू गोभी का सब्जी हम बना रहे थे, तो मसाला पहले से तैयार करके रखे थे, गोभी डाल दिए, अच्छी तरह से मिक्स करके यहाँ गोभी का सब्जी बन के तैयार हो गया। अभी आपके साथ ही हम चार से पाँच आइटम इसमें बना चुके हैं, रेसिपी बना चुके हैं, लेकिन एक बार भी हम साफ़ सफाई का कुछ भी नहीं किए हैं, जैसे था वैसे आपको दिखा रहे हैं। तो देखिए बटर पेपर डालने की वजह से बिल्कुल भी गंदा नहीं दिख रहा है। अगर आपके पास बटर पेपर नहीं है तो ज़रूर मंगा लीजिएगा, बहुत ही आराम रहेगा, सफाई का टेंशन ही ख़त्म हो जाएगा। लेकिन नहीं है तो क्या करेंगे, जैसे कि कुछ भी आप बनाइए, गर्म रहे उसी समय टिश्यू पेपर से पोंछ लीजिए। इतना गर्म नहीं कि हाथ से टच नहीं कर सकते, इतना जो आप बर्दाश्त कर सकते हैं। टिश्यू पेपर से पोंछ लीजिए, एक दो टिश्यू पेपर से पोंछ लीजिएगा तो जितना भी इसमें तेल है, इसमें छिटा पड़ा हुआ है, सारा का सारा टिश्यू पेपर एब्जॉर्ब कर लेगा। उसके बाद आप इसे लिक्विड से धो सकते हैं, लिक्विड सोप जो भी घर में यूज कर उसे धो दीजिए। हमेशा के लिए ये जो है सो सुरक्षित रहेगा, इसका कोटिंग कभी भी ख़राब नहीं होगा। कोटिंग ख़राब होने से क्या होता है, चिपकने लगेगा, इसीलिए कोटिंग बरकरार रखने के लिए सिर्फ आपको इतना ही ध्यान देना है। चाय के साथ कुछ खानी हो या छोटी-छोटी भूख है, उसके लिए भी आप इसमें कुछ ना कुछ बना ही सकते हैं। तो सबसे पहले तो ले लिए ट्रायंगल पापड़, उसमें डाल देंगे थोड़ा सा तेल, चाट मसाला या आमचूर पाउडर, जो भी आपको मिक्स करना है मिक्स कर दीजिए। जो भी इसमें डालिएगा, जैसे कि पाउडर तो पहले तेल हल्का डालने के बाद ही डालेंगे। उसके बाद इस तरह से आपको साइड साइड में डाल देना है। बीच में डालिएगा तो उसमें होल रहता है, उसमें फंस जाएगा, इसलिए साइड साइड में डाल देंगे। और चार मिनट में आपका पापड़ बन के तैयार हो जाएगा। इसे प्री हीट करने का भी ज़रूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स, कैसा लगा वीडियो ज़रूर बताइएगा। उम्मीद है आप लोग को बहुत ही पसंद आया होगा ये वीडियो। अब वीडियो थोड़ा भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और आपको कैसा लगा एयर फ्रायर का ये रेसिपी ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में। ये तो मेरा फ़िलिप्स का एयर फ्रायर है, अगर आपको फ़िलिप्स का चाहिए तो इसका लिंक जो है सो हम डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, नहीं तो आप अदर कंपनी भी देख सकते हैं, बहुत ही कंपनी है, जो भी लेना है ले सकते हैं। अच्छा चीज़ है, कम तेल में बहुत ही हेल्दी खाना बना सकते हैं, रेगुलर रूटीन में भी इसे शामिल कर सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ट्रायंगल पापड़ भी बहुत ही हेल्दी, यहाँ बहुत ही कुरकुरे बनके तैयार हो गया। तो मैं इसे एंजॉय करने वाली हूँ अपनी फैमिली के साथ,
चाय या कॉफ़ी के साथ। फिर मिलते हैं नए वीडियो नए रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।